और जिन प्रश्नों के दोस्तों आंसर आपको पता होगा उसे आप कमेंट भी करते रहिएगा। तो देखिएगा दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमेशा पूछा जाने वाला प्रश्न है। प्रश्न है दोस्तों, पहला प्रश्न, काजीरंगा वन्य जीव अभयारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? काजीरंगा वन्य जीव अभयारण्य किसके लिए प्रसिद्ध है? तो इसका दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा, आप कमेंट भी करते रहिएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक सींग वाले गेंडा के लिए दोस्तों ये प्रसिद्ध है। ये बहुत बार प्रश्न दोस्तों परीक्षा में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों, दूसरा प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, भारत में सबसे पुरानी पर्वत प्रणाली है कौन सी है? कमेंट करते रहिएगा दोस्तों। इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारत में सबसे पुरानी पर्वत प्रणाली कौन है दोस्तों? अरावली है। अरावली की पहाड़ियां दोस्तों कहाँ है? राजस्थान में है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप कमेंट भी करते रहिएगा। सारे प्रश्न का आंसर, जितने भी दोस्तों आंसर आपको पते होंगे जिन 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 प्रश्नों के, उन प्रश्नों का आंसर आप जरूर कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट देखूंगा, ठीक है। तो देखिएगा तीसरा प्रश्न क्या कह रहा है, शिवाजी का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों शिवाजी का जन्म 6 अप्रैल 1627 ईस्वी में शिवनेर में हुआ था। कहाँ हुआ था? शिवनेर। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, याद रखेंगे, बहुत बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न है, ऋग्वेद में कितने श्लोक हैं? पूछा जाता है ऋग्वेद में एक मंडल पूछा जाता है और श्लोक, ये दो प्रश्न बहुत बार पूछे जाते हैं। तो ऋग्वेद में कितने श्लोक हैं दोस्तों? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1028 श्लोक है और 10 मंडल है, ये भी याद रखेंगे। मंडल कितने हैं? मंडलों की संख्या ऋग्वेद में 10 है, तो इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न का आंसर पता हो तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा। प्रश्न है, स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की? स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की? तो इसको चारों ऑप्शन दोस्तों पढ़ेंगे तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की? चितरंजन दास यानी सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने। कब की थी दोस्तों? 1923 ईस्वी में, ठीक है। स्वराज पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1923 ईस्वी में, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न है छठा प्रश्न। छठा प्रश्न भी महत्वपूर्ण है, हमेशा पूछा जाने वाला प्रश्न है। प्रश्न है, तराइन की पहली लड़ाई किस वर्ष में हुई? तराइन की पहली लड़ाई किस वर्ष में हुई? आंसर पता हो तो दोस्तों आप कमेंट जरूर कीजिएगा। दोस्तों तराइन की पहली लड़ाई ग्यारह सौ इक्यानवे में हुई, ठीक है, ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा। और तराइन का दूसरा युद्ध कब हुआ था दोस्तों? ग्यारह सौ बानवे में। तो याद कैसे रखेंगे दोस्तों, ये इक्यानवे में एक दिख रहा है यानी इक्यानवे में पहला और बानवे में दो दिख रहा है यानी कि दूसरा। तराइन का दूसरा कब हुआ? ग्यारह सौ बानवे और ग्यारह सौ इक्यानवे में कौन? पहला, ठीक है, दोनों को याद रखेंगे। और ग्यारह सौ इक्यानवे में दोस्तों मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था तराइन का पहला लड़ाई, ठीक है, तो इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है सातवां, दिल्ली सल्तनत के किस राजा ने राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया? दिल्ली से दौलताबाद राजधानी किसने स्थानांतरित किया? यह प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है। दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option number C, Muhammad bin Tughlaq ने दोस्तों अपनी राजधानी क्या की, दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित किया। तो इसे भी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है, हवा की गति किससे मापी जाती है? किसकी गति दोस्तों? हवा की गति। हवा की गति दोस्तों किससे मापी जाती है? तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। अनीमोमीटर से दोस्तों हवा की गति मापा जाता है। तो इसे आप क्या रखेंगे दोस्तों? याद रखेंगे, क्योंकि यह प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। और दोस्तों टैकोमीटर क्या होता है? टैकोमीटर से दोस्तों वायुयान तथा मोटर नाव की गति मापी जाती है। क्या है? वायुयान तथा मोटर नाव की गति टैकोमीटर से। और बैरोमीटर दोस्तों, बैरोमीटर बताइए, बैरोमीटर हमेशा पूछा जाता है वायुदाब, ठीक है। वायुदाब पूछे, वायुदाब किससे मापा जाता है? ठीक है, वायुदाब, वायुदाब मापी क्या होता है? बैरोमीटर। इसे भी याद रखेंगे, हमेशा पूछा जाता है। ये भूकंप मान कुछ नहीं, सिस्मोग्राफ से भूकंप की पता लगाया जाता है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला प्रश्न नौवां प्रश्न है, जो शाकाहारी है वह कहलाते हैं। ये दोस्तों प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है। जो शाकाहारी है वो कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता, माध्यमिक उपभोक्ता यानी द्वितीयक उपभोक्ता, तृतीयक उपभोक्ता, अपघटित करने वाले। तो आंसर हो जाएगा दोस्तों शाकाहारी जो है वो प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। तो कौन सा आंसर सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। और जो माध्यमिक उपभोक्ता यानी कि द्वितीयक उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता के अंतर्गत देखिएगा दोस्तों, और प्राथमिक उपभोक्ता जो होते हैं ना, गाय भैंस बकरी इसके अंतर्गत आती है, ठीक है, प्राथमिक। और द्वितीयक उपभोक्ता कौन होते हैं दोस्तों, या कह लीजिए माध्यमिक उपभोक्ता, इसके अंतर्गत बिल्ली भेड़िया मोर आते हैं, ठीक है। और तृतीयक उपभोक्ता, ठीक है, ये भी पूछा जाता है, तृतीयक उपभोक्ता के अंतर्गत कौन आते हैं? बाघ, शेर, चीता, ये सब क्या है दोस्तों, तृतीयक उपभोक्ता के अंतर्गत आते हैं। तो ये तीनों प्रश्नों को दोस्तों आप अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि हमेशा पूछा जाते हैं प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन है दसवां प्रश्न, India wins freedom, India wins freedom किसने लिखा था, इसके लेखक कौन है? तो आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर पता हो तो कमेंट कीजिएगा। देखिएगा दसवां प्रश्न है दोस्तों, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इंडिया विंस फ्रीडम किसके, किसने लिखा था? तो इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा option number D, Abul Kalam Azad ने इंडिया विंस फ्रीडम लिखा था, ठीक है, इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन का आंसर दोस्तों आप जरूर कमेंट कीजिएगा, बहुत बार पूछा जा चुका प्रश्न है। प्रश्न है दोस्तों, पंपास चारागाह कहाँ पाया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर कौन सा सही हो जाएगा, चारों ऑप्शन को पढ़िए और कमेंट भी कीजिए। तो मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, दक्षिण अमेरिका के घास के, दक्षिण अमेरिका के घास के मैदान को पंपास कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, दक्षिण अमेरिका, ये आंसर हो जाएगा। और यह भी पूछा जाता है दोस्तों, उत्तरी अमेरिका क्या, उत्तरी अमेरिका वाले क्या होता है, प्रेरीज होता है, ठीक है, प्रेरीज, ये भी याद रखेंगे। प्रेरीज कहाँ के घास के मैदान को कहा जाता है, तो उत्तरी अमेरिका को, और पंपास कहाँ के, दक्षिणी अमेरिका, ठीक है। तो इन तीन दोनों प्रश्नों को दोस्तों हमेशा याद रखेंगे, दो प्रश्न बार बार रिपीट होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, बारहवां प्रश्न, बारहवां प्रश्न भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए सल्फर किसमें आसानी से घुलनशील है? चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपको बताना है, तो आंसर कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सल्फर कार्बन डाई सल्फाइड में आसानी से घुलनशील है। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा carbon disulphide, option number C. तो इसे भी दोस्तों याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगला प्रश्न देखने से पहले दोस्तों आपके लिए एक पंचम पब्लिशर की बुक है, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं, उसके बाद दोस्तों आपको बताता हूं अगला प्रश्न। देखिए दोस्तों, ये पंचम पब्लिशर की दोस्तों ई बुक है। ये ई बुक दोस्तों आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों। चाहे आप दोस्तों रेलवे एनटीपीसी की देंगे, रेलवे ग्रुप डी, एसएससी की एग्जाम देंगे, यूपी ट्रिपल एससी की एग्जाम देंगे, या अदर दोस्तों आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे, तो ये सभी परीक्षाओं के लिए दोस्तों महत्वपूर्ण ई बुक है। दोस्तों इस ई बुक में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, जो प्रश्न रिपीट करते हैं। दोस्तों इस ई बुक में आपको दस प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा, प्लस दस वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है दोस्तों एक लाइन में क्वेश्चन, दूसरे लाइन में आंसर। इससे क्या होगा दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों पंचम पब्लिशर ने इसकी कीमत एक सौ पचास रुपए रखी थी, लेकिन मेरे कहने पर दोस्तों ये ई बुक आपको मात्र पच्चीस रुपए मिल जाएगी। इस ई बुक को दोस्तों आप ले कहाँ सकते हैं, तो इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। उस लिंक के थ्रू दोस्तों इस ई बुक को आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये ई बुक है पीडीएफ नोट्स की तरह आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगी, आप मोबाइल से ही पढ़ सकेंगे। ये मार्केट में ऑफलाइन आपको नहीं मिलेगी। अगर जो दोस्तों आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या होती है दोस्तों पंचम पब्लिशर का कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। दोस्तों इस ई बुक को मैं खुद देखा हूं, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं काफी इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। इसलिए दोस्तों परीक्षा से पहले पहले इस ई बुक को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों तेरहवां प्रश्न है, तेरहवां प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है, तो इसे आप जरूर याद रखेंगे। प्रश्न है दोस्तों, भारतीय संविधान में उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ, देखिएगा अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन किस रूप में जाना जाता है? भारतीय संविधान में उल्लिखित मतलब अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन, छत्तीस से इक्यावन अनुच्छेद किस रूप में जाना जाता है, ये आपको बताना है। तो इसका दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा, चारों ऑप्शन को पढ़ेंगे दोस्तों तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व है। ठीक है, छत्तीस से इक्यावन। और प्रश्न दोस्तों एक और इससे बनता है, कौन सा प्रश्न बनता है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ के संविधान से लिया गया है, कहाँ के संविधान से अपनाया गया है या लिया गया है। तो दोस्तों ये भी याद रखेंगे, राज्य के नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड के संविधान से लिया गया है, तो इसे भी याद रखेंगे। और दोस्तों मौलिक अधिकारों का वर्णन किस अनुच्छेद में है दोस्तों, यह भी पूछा जाता है, तो अनुच्छेद बारह से पैंतीस, किससे दोस्तों, अनुच्छेद बारह से पैंतीस। और छत्तीस से इक्यावन दोस्तों कौन है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ठीक है, तो दोनों प्रश्नों को याद रखेंगे, दोनों प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, अगला प्रश्न चौदहवां प्रश्न है। चौदहवां प्रश्न है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों किनके द्वारा नियुक्त होते हैं, यानी उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है। तो इसका दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ठीक है, तो इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए चुना जाने के लिए एक भारतीय नागरिक की न्यूनतम उम्र क्या होनी चाहिए।
किसके लिए? भारत, देखिएगा, भारत के राष्ट्रपति पद के लिए चुने जाने के लिए एक भारतीय नागरिक की न्यूनतम यानी कम से कम उम्र क्या होनी चाहिए? तो इसका आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? चारों ऑप्शन को पढ़िए और कमेंट भी करिए, ठीक है। तो देखिएगा इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पैंतीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है। और राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम उम्र क्या होना चाहिए? उसके लिए भी दोस्तों पैंतीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है। दोनों प्रश्नों को याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, लास्ट तक जरूर देखिएगा दोस्तों, लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को शामिल किया हूं जो हमेशा पूछे जाते हैं, रिपीट करते हैं, ठीक है। तो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा, ज्यादा टाइम नहीं लगता है लास्ट तक देखने में, लेकिन आप लास्ट तक देखेंगे तो कुछ प्रश्न आपको ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट होगा, ज्यादा से ज्यादा आप लाभ में रहेंगे और याद भी आपको ज्यादा प्रश्न होगा, ठीक है। देखिए सोलहवां प्रश्न है, इलेक्ट्रिक पावर की इकाई निम्नलिखित में कौन सा है? इलेक्ट्रिक पावर की इकाई क्या है? तो चारों ऑप्शन को दोस्तों पढ़िए और कमेंट भी करिए। देखिए इसका आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रिक पावर की इकाई वाट होता है, ठीक है, option number C. Next question देखिएगा, इसका प्रश्न आप जरूर कमेंट करके बताइएगा इसका आंसर दोस्तों, क्योंकि यह हमेशा पूछा जाने वाला प्रश्न है। अंतिम मुगल शासक कौन था? पहले भी बताया हूं, अंतिम मुगल शासक कौन था? तो इसका दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, बहादुर शाह द्वितीय अंतिम मुगल शासक था, ठीक है, तो इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बार बार पूछा जाने वाला प्रश्न, इसका आंसर तो आपको पता ही होगा क्योंकि हमेशा पूछा जाने वाला प्रश्न है। और ये प्रश्न दोस्तों क्या है? ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पानीपत की दूसरी लड़ाई किस वर्ष में हुई थी? पानीपत की दूसरी लड़ाई पूछ रहा है, ठीक है। पानीपत की दूसरी लड़ाई दोस्तों पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। पंद्रह सौ छप्पन आपको किस ऑप्शन में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर डी में। और पहली लड़ाई दोस्तों कब हुआ था? पहली पंद्रह सौ छब्बीस में। ये ऑप्शन नंबर पहला जो दिख रहा है इसमें पहली। और तीसरी दोस्तों लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की थर्ड मतलब युद्ध कब हुआ था? तीसरी लड़ाई तो इसके सत्रह सौ इकसठ कब हुई थी दोस्तों? सत्रह सौ इकसठ में तीसरा, पंद्रह सौ छब्बीस पहला, पंद्रह सौ छप्पन दूसरा और सत्रह सौ इकसठ तीसरा। तीनों को दोस्तों याद रखेंगे, तीनों प्रश्न रिपीटेड है, हमेशा पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीसवां प्रश्न। उन्नीसवां प्रश्न देखिएगा, कौन चीनी यात्री हर्षवर्धन के समय के दौरान भारत का दौरा किया? प्रश्न याद रखिएगा, देखिएगा प्रश्न क्या कह रहा है, कौन चीनी यात्री हर्षवर्धन के समय के दौरान भारत का दौरा किया, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, ह्वेन सांग ने हर्षवर्धन के समय भारत का दौरा किया, ठीक है, तो इसे भी याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बीसवां प्रश्न है। बीसवां प्रश्न क्या कह रहा है, कौन सा राष्ट्रीय नेता लोकमान्य के रूप में लोकप्रिय था? लोकमान्य किसे कहा जाता है? लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, तो इसे भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है इक्कीसवां प्रश्न।